हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर बात करूंगा एक ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक की जो आपके ctet के एग्जाम में, जो आपका दिसंबर से जनवरी तक चला था, पहली बार ऑनलाइन कंडक्ट हुआ था, लगभग आपकी सभी शिफ्ट में पूछा गया है। देखिए, इतनी सारी शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ था ctet का, तो उसमें अगर मैं एक दो शिफ्ट को छोड़ दूं तो वरना लगभग हर शिफ्ट में आपके कम से कम दो क्वेश्चन जरूर पूछे गए, किसी किसी में तीन भी पूछे गए हैं। सबसे ज्यादा सीडीपी में आपका एक क्वेश्चन पूछा गया है, ईवीएस में भी देखने को मिला है, लैंग्वेज में भी देखने को मिला है। मानकर चलिए आज की वीडियो से आप लोग अपने कम से कम दो नंबर जरूर पक्के कर लोगे। और National Education Policy 2020 ये आपका ऐसा टॉपिक है, खाली ctet के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, आप लोग कोई और भी एग्जाम दे रहे हो तो उसके लिए भी आपका बड़ा महत्वपूर्ण होने वाला है, चाहे आपका टीचिंग का एग्जाम हो चाहे नॉन टीचिंग का भी एग्जाम हो। तो इस वीडियो को पूरी देखने के बाद आप लोग क्वेश्चन की खुद प्रैक्टिस करना, जो चाहे ctet में भी पूछे गए, तो मेरे ख्याल से शायद कोई क्वेश्चन बचेगा, वरना तो सभी का आंसर आप लोग इजीली दे दोगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं nep 2020 के बारे में। और जो लोग नए आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जो नए टॉपिक देखने को मिले थे उनको अपने मैं यूट्यूब चैनल पर करा दूंगा, तो इसलिए आपको टॉपिक मिल जाएंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए, National Education Policy 2020 की अगर मैं बात करूं तो अगर आप लोग इसको खुद पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हो, इंटरनेट से आप लोग इसको download कर सकते हो। लगभग 108 पेज की पूरी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। 108 पेज को पढ़ने में आपको कई दिन भी लग सकते हैं, उसको पढ़ने में, समझने में, अपने नोट्स बनाने में। तो एक तो आपके पास ये तरीका है, अगर आपके पास खुद बहुत ज्यादा टाइम है, खुद पढ़ना चाहते हो तो खुद से पढ़ सकते हो। ठीक है, इंटरनेट पर इजीली आपको मिल जाएगा। वरना दूसरा तरीका यह है, जो आज की वीडियो के अंदर जो जो चीजें मैं आपको बताने वाला हूं उनको ध्यान से केयरफुली समझना और समझने के बाद खुद क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना जो आपके ctet में पूछे गए, फिर देखना आपको कितना मतलब पता लग जाएगा कि आपका लेवल कितना बढ़ गया है। तो या तो खुद से पढ़ सकते हो, मेरे ख्याल से आपको ज्यादा फायदा आज की वीडियो को देखने का ही रहेगा। ठीक, बशर्ते आज की वीडियो का कोई भी पॉइंट आप लोग छोड़ना मत, क्योंकि एक एक जो पॉइंट है बड़ा महत्वपूर्ण है जो मैंने लिया हुआ है आज की वीडियो के अंदर, क्योंकि मुझे भी इसको पढ़ने में पूरा लगभग बहुत टाइम लगा था। देखिए, सबसे पहले बात करें National Education Policy की, तो इसकी शुरुआत कहां से हुई थी? तो National Education Policy के निर्माण के लिए जून 2017 के अंदर, जून 2017 के अंदर जो इसरो के पूर्व चीफ है, इसरो मतलब इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसके जो पूर्व चीफ थे, जो सैटेलाइट वगैरह भेजती है अंतरिक्ष में, तो इसके जो पूर्व चीफ थे डॉक्टर के कस्तूरी रंजन, जिन, जिनको डॉक्टर के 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 नाम से भी जाना जाता है, डॉक्टर कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंजन के नाम से भी जाना जाता है, इसरो के पहले चीफ थे। तो इनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनी थी। कब बनी थी? जून 2017 में एक कमेटी बनी थी, और इस कमेटी ने मई 2019 में, लगभग दो साल के बाद में, National Education Policy का मसौदा यानी ड्राफ्ट तैयार किया था। तो सबसे पहले इसका शुरुआत कब हुई? जून 2017 से इसकी शुरुआत हुई थी, और जिसका ड्राफ्ट बनकर तैयार हुआ मई 2019 में डॉक्टर के के।
और डॉक्टर के की अध्यक्षता में, कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंजन की अध्यक्षता में। उसके बाद आगे देखते हैं, National Education Policy जो आपकी है 2020, वर्ष 1968 और वर्ष 1986 के बाद स्वतंत्र भारत की आपकी तीसरी शिक्षा नीति होगी। कौन सी तीसरी शिक्षा नीति होगी? सबसे पहले भारत की कौन सी एजुकेशन पॉलिसी आई, कौन सी शिक्षा नीति आई? पहले नंबर पर आई 1968। 1968 के बाद दूसरी आई 1986। 1986 में एक इसमें अमेंडमेंट किए थे, संशोधन किए थे, 1992 में किए थे वो, ठीक है। तो उसमें जो चीजें बच गई थी उसको इस शिक्षा नीति के माध्यम से उसको कंप्लीट कराया जा रहा है। तो आप अब आपकी कौन सी शिक्षा नीति है? तीसरी शिक्षा नीति है। जब ये शिक्षा नीति का ड्राफ्ट बना रहे थे, पूरे ऑल ओवर इंडिया से सब चीजों से राय शुमार करा, शुमारी करी गई, ठीक है। हर किसी से क्वेश्चन क्वेश्चन पूछे गए, चाहे वो प्रदेश का हो, चाहे जिले का हो, चाहे गांव का हो। इतने मतलब चीजें, इतना डाटा कलेक्ट करा है, मेरी नॉलेज में नहीं है शायद किसी कमेटी के लिए या किसी पॉलिसी के लिए इतना मटेरियल तैयार किया गया हो। मेरे ख्याल से अभी तक सबसे ज्यादा इसी के लिए तैयार किया गया है, जहां तक मेरी नॉलेज है। तो देखिए इसके बारे में पढ़ लेते हैं। आपको मैंने बता दिया डॉक्टर के कस्तूरी रंजन की अध्यक्षता में बनी और तीसरी शिक्षा नीति है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, nep 2020 के तहत केंद्र और राज्य सरकार, जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट होती है, उनके सहयोग से शिक्षा क्षेत्र पर जीडीपी के 6%, एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है जो हमारी जीडीपी है उसका 6% हिस्से के बराबर निवेश इन्वेस्टमेंट का लक्ष्य रखा गया है। तो देखिए इतना बड़ा लक्ष्य रखा गया 6%, बहुत मोटा आ, मतलब ये इन्वेस्टमेंट होता है। तो देखते हैं कितना मतलब धरातल पर होता है। अच्छा, जो आपकी National Education Policy है इसकी मतलब बहुत कुछ आलोचनाएं भी देखने को मिली, तो उनसे हमें अभी नहीं पढ़ना है क्योंकि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी नहीं है। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है, सब चीज पढ़नी है तो आप लोग उसको देख सकते हो। हमें वो चीजें पढ़नी है जो हमारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, जो हमारे एग्जाम में आएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन पॉइंट आपके सामने कि कैबिनेट द्वारा MHRD, ministry of human research development, ministry of human research development, oh sorry human resource development है, रिसर्च नहीं है, रिसोर्स है, इसका नाम बदलकर अब एजुकेशन मिनिस्ट्री कर दिया गया, यानी शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। तो देखो ministry of human resource development था, इसका नया नाम अब क्या है, शिक्षा मंत्रालय हो गया है, एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गया है। ये नाम अब आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक। तो इसके नए नाम की मैंने आपको जानकारी दी। आगे बढ़ते हैं, अब पढ़ते हैं वो चीजें, एक बार ये चीज और देख लो, उसके बाद आपके लिए महत्वपूर्ण चीज आने वाली है कि वर्ष 2030 तक अध्यापन के लिए बात आपको पता ही होगी कि न्यूनतम डिग्री योग्यता 4 वर्षीय बीएड डिग्री का होना अनिवार्य हो जाएगा, ठीक है। तो बीएड को कितनी इंपॉर्टेंस दी जा रही है आप लोग इसमें समझ सकते हो। और नई शिक्षा नीति के तहत एमफिल को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया, ठीक है। हाँ, पीएचडी कर सकते हो 4 साल की, तो एमफिल को समाप्त कर दिया है, पीएचडी 4 साल की की गई है, ठीक। यहां तक समझे। उसके बाद आगे देखते हैं और महत्वपूर्ण पॉइंट, ये वो महत्वपूर्ण पॉइंट थे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है, या फिर जैसा आपके टीचिंग के जो जॉब वाले एग्जाम होते हैं उनके लिए महत्वपूर्ण होते हैं।
अब उन क्वेश्चन की बात करते हैं जो सभी के लिए महत्वपूर्ण होते हैं और खासकर ctet के लिए तो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। अब बात करेंगे स्कूल एजुकेशन की। स्कूल एजुकेशन की बात करेंगे, जब आप लोग इसको पढ़ोगे, पूरी इसको रिपोर्ट को पढ़ोगे तो उसमें आपको टॉपिक मिलेगा स्कूल एजुकेशन के नाम से। ये सबसे महत्वपूर्ण चीज है जो सामने आपकी स्क्रीन पर दिख रही है। यहां से आपके क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। देखिए ये चीज दी हुई है कि वर्तमान में हमारी कौन सी नीति शिक्षा नीति है, टेन प्लस टू वाली। एक सेकेंड, टेन प्लस टू वाली हमारी शिक्षा नीति है, यानी बारह साल तक बच्चा स्कूल के अंदर रहेगा। टेन प्लस टू यानी बारह साल तक बच्चा सरकार का है, बच्चा स्कूल के अंदर रहेगा। लेकिन अब इसकी जगह कौन सी नई व्यवस्था देखने को मिल रही है, वो देखने को मिल रही है पांच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार। अब आप इनको काउंट करोगे पांच तीन आठ तीन ग्यारह चार पंद्रह, ठीक है, तो बारह की जगह कितनी हो गई है, अब पंद्रह की नई व्यवस्था देखने को मिल रही है। आप कहोगे सर तीन साल बढ़ा दिए, अब तीन साल क्या ट्वेल्थ क्लास के बाद बढ़ गए? नहीं, ट्वेल्थ क्लास के बाद नहीं बढ़े, तीन साल बढ़ गए आपके फर्स्ट क्लास से पहले के, ठीक है, ये तीन साल आपके पहले के बढ़ गए हैं। अब देखा क्या जाता है, जो गवर्नमेंट स्कूल होते हैं उसमें फर्स्ट क्लास में एडमिशन होता है, प्राइवेट स्कूल में तो नर्सरी वगैरह में भी ले लेते हैं, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल में फर्स्ट क्लास में एडमिशन होता है। लेकिन फर्स्ट क्लास में एडमिशन नहीं होगा nep 2020 के बाद। अब देखो कैसे कैसे आपको चीजें देखने को मिलेगी, उसको आप लोग जरा समझना। इन तीन साल को मैं शुरुआत में आपको समझा देता हूं। ये पूरा आप लोग इसका स्ट्रक्चर देख सकते हो। जो शुरुआत के जो ये पांच साल है, इसमें तीन साल तो रहेंगे आपके, यहां पर लिखा हुआ है आंगनबाड़ी, प्री स्कूल या फिर बाल वाटिका के लिए, जो शुरू के तीन साल रहेंगे। मतलब इसमें क्या होगा, बच्चों को ज्यादा पढ़ाया नहीं जाएगा। जैसा हम लोग क्या होते थे, जब आप लोग याद करिए, जो लोग वीडियो देख रहे हो, जब हम लोग स्कूल के अंदर गए थे फर्स्ट क्लास में, लेकिन स्कूल में जाने से पहले भी धुंधली धुंधली थोड़ी सी यादें हैं, जब हम लोग क्या काम करते थे अपने घर में या घर के चारों तरफ जो हमारे पास पड़ोस था उसमें हम चीजें खेलते थे। कोई कंचे खेलता था, कोई ठीक है, कोई और फोटो वगैरह से खेलता था, या कोई भी जो दूसरे तरीका थे, जैसे गांव देहात में टायर से खेल रहे हैं, तो इस तरीके से चीजें करते थे, फिजिकल एक्टिविटीज ज्यादा करते थे। तो गवर्नमेंट ने क्या काम करा, उन्होंने कहा कि बेटा एक काम करो, जो चीजें तुम यहां पर कर रहे हो उसको स्कूल में जाके कर लो, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने वाला कहा तो बच्चा तो खुश हो जाएगा, चलो भाई वहां पर कम से कम रिसोर्स संसाधन मिलेंगे, वही जाकर काम करते हैं, जो तोड़फोड़ घर में हो रही है वहां पर जा, जाकर ये वाला काम करेंगे, घर वाले भी खुश हो जाएंगे कि चलो स्कूल के अंदर काम करेगा। लेकिन इससे स्कूल को क्या बेनिफिट मिलेगा, व्यवस्था को क्या बेनिफिट मिलेगा? देखिए व्यवस्था को बेनिफिट इसमें ये देखने को मिलेगा, जैसे फर्स्ट क्लास में जब बच्चा कोई पहली बार स्कूल के अंदर जाता है तो देखा होगा आपने, बच्चा रोना शुरू कर देता है। बच्चा फर्स्ट क्लास में जाता है, बच्चा रोना शुरू कर देता है। बहुत से घर वाले तो मारते भी है, पीटते, जबरदस्ती करते हैं कि जा जा, नहीं जाता, बच्चा फ्रेंडली नहीं होता। लेकिन जब बच्चा ती, तीन साल के बाद में, जो शुरुआत के जो उसके तीन साल रहेंगे जिसमें वो प्री ये प्री स्कूल या बाल वाटिका के अंदर जाएगा, तो स्कूल में पढ़ने के लिए नहीं जाएगा, खेलने के लिए जाएगा। जो अपनी और दूसरी फिजिकल एक्टिविटीज करता है, क्रिएटिविटी कुछ ना कुछ करता रहता है, उसके लिए जाएगा। जब उसके लिए जाएगा तो बच्चे का भागने का मन भी नहीं करेगा स्कूल में। और जब ये तीन साल जैसी कंप्लीट हो गए और उसके बाद उसको फर्स्ट क्लास में एडमिशन मिलेगा, उसको कोई भी चीज नई देखने को नहीं मिलेगी।
भाई तीन साल ऑलरेडी वो स्कूल के अंदर अपनी एक्टिविटीज कर रहा है जो भी उसको करनी थी, जैसा हम लोगों ने अपने घर में आसपास में करी, तो यहाँ पे वही चीजें स्कूल में करनी पड़ेगी। और जैसे उसे फर्स्ट क्लास में डाला जाएगा उसे पता भी नहीं चलेगा, उसे ऐसे लगेगा हाँ भाई ये भी एक स्टेप ही है, अब फर्स्ट क्लास में आ गए मुझे कुछ नई चीज सीखने को मिलेगी। तो गवर्नमेंट का इसमें ये एक हिडन अब इसका प्रॉफिट है और अच्छा प्रॉफिट है। इससे क्या होगा, बच्चों की जो है नामांकन ज्यादा बढ़ेंगे, बच्चे स्कूल से ड्रॉप आउट कम होंगे और बच्चों का इंटरेस्ट भी बढ़ेगा पढ़ाई के अंदर। तो आप लोग समझ गए, जो शुरू के तीन साल जोड़े हैं जिसमें अब आंगनवाड़ी, प्री स्कूल और बाल वाटिका के लिए आपको इसमें जो आप जो भी आपको देखने को मिलेगी, तो इसलिए ये ऐड किए गए तीन साल, ठीक है। तो इसको आप लोग समझ गए। तो तीन प्लस दो, तो यहां तक आपका शुरू के पांच साल में बच्चा सेकंड क्लास तक आपका रहेगा। यहां तक क्लियर हुआ पॉइंट। उसके बाद अगली स्टेज जो ये वो आपकी फाउंडेशनल स्टेज होगी, ठीक है। जो ये वाली स्टेज है जिसमें शुरू के पांच साल रहेंगे, तो ये होगी आपकी फाउंडेशनल स्टेज, ये आपकी पहली स्टेज रहेगी। उसके बाद दूसरी स्टेज हो जाएगी आपकी प्रिपरेटरी स्टेज। इसके अंदर क्या होगा, बच्चा इसमें इसमें रहेगा क्लास थर्ड टू फिफ्थ तक। इसमें बच्चा कब तक रहेगा, क्लास थर्ड से लेके फिफ्थ तक रहेगा। अच्छा, इसमें कोई भी एग्जाम बच्चे का नहीं होगा, बच्चे का एग्जाम नहीं होगा तो बच्चा फेल भी नहीं होगा। लेकिन यहां पर क्या होगा, बच्चे के एग्जाम होना शुरू हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, बच्चे के एग्जाम होना शुरू हो जाएंगे। तो सेकंड स्टेज होगी। उसके बाद तीसरी स्टेज हो जाएगी आपकी मिडिल स्टेज। और देखो मिडिल को कब तक रखा है, क्लास सिक्स से क्लास एट तक रखा है, क्लास सिक्स से क्लास एट तक रखा है मिडिल को। अब इसके अंदर देखिए चेंज देखने को क्या मिला है। एक तो इसके अंदर चेंज देखने को मिला है कि भाई एक तो बच्चों को कंप्यूटर की एजुकेशन दी जाएगी। जैसे ही बच्चा सिक्स क्लास में आएगा उसको कंप्यूटर की एजुकेशन दी जाएगी। और उस एजुकेशन के साथ साथ एक और बड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट निकल कर आया, वोकेशनल। एक उसको ऐसा सब्जेक्ट भी पढ़ाया जाएगा जिसमें बच्चे का इंटरेस्ट रहता है, रुचि होती है। जैसा हमारी जो आ, इंडिया के अंदर स्ट्रक्चर है वो ऐसा होता है, जैसा घर वाले कह रहे हैं उसी तरीके से बच्चों को मानना पड़ता है। घर वालों ने कहा तू आर्ट स्ट्रीम लेगा, साइंस स्ट्रीम लेगा, तो बच्चा जबरदस्ती ले लेता है। हालांकि उसका किसी और दूसरे मन चीज को करने का मन होता है। ट्वेल्थ पास करता है, अब तुमको ये करना है, ये वाला कोर्स करना है, उसमें बच्चे का नहीं पूछा जाता। लेकिन अब सिक्स क्लास से वोकेशनल को ऐड कर दिया। अब इसमें बच्चे का जिस चीज में इंटरेस्ट है वो उसके अंदर ले सकता है, ताकि उसी फील्ड में बच्चा आगे चला जाए, ठीक है। तो इसमें वोकेशनल को ऐड कर दिया है। उसके बाद जो चौथी स्टेज है आपकी सेकेंडरी स्टेज, जिसमें बच्चा रहेगा नाइन्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक। ध्यान से समझना, बच्चा रहेगा नाइन्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात आपके लिए है, स्ट्रीम को खत्म कर दिया। अब कोई भी आपको स्ट्रीम देखने को नहीं मिलेगी। मेरे ख्याल से सबसे बढ़िया कदम तो यही देखने को मिला है। मुझे तो इससे बहुत खुशी हुई है, काश मेरे टाइम पर भी ये होती और आप लोगों के कुछ लोगों के टाइम पर होती।
जैसे ही हम लोग टेंथ पास करते थे, इलेवेंथ क्लास में जाते थे, तो क्या होता था, आर्ट साइड मिलेगी, कॉमर्स साइड मिलेगी या फिर साइंस साइड मिलेगी, इस तरीके से बंटवारा होता था। जिसने आर्ट साइड ले ली उसको ऐसे देखा जाता था जैसे मतलब ये तो सबसे गरीब यही है, इससे बेकार आदमी नहीं आर्ट साइड वालों को। जो कॉमर्स वाला रहता था उसको मानते थे हाँ ठीक ठाक है, एवरेज है, और साइंस साइड वालों को बड़ी इज्जत की नजरों से देखा जाता था, ठीक है। इसका सब चीज खत्म ही कर दिया गवर्नमेंट ने। अब उन्होंने स्ट्रीम ही खत्म कर दी। उन्होंने क्या काम करा, स्ट्रीम की जगह मल्टीपल सब्जेक्ट रख दिए। क्या रख दिए, अब मल्टीपल सब्जेक्ट रख दिए। अब देखिए इसका कितना फायदा देखने को मिल रहा है। भाई मान लीजिए किसी बच्चे ने आर्ट साइड ली और आर्ट साइड लेने के बाद बच्चा साइंस पढ़ना चाहता है, तो क्या साइंस साइड पढ़ सकता है आज की शिक्षा व्यवस्था के अंदर? नहीं पढ़ सकता। लेकिन जब उसके पास मल्टीपल सब्जेक्ट हो जाएंगे, अगर बच्चा अकाउंट पढ़ना चाहे अकाउंट पढ़ सकता है, पॉलिटी पढ़ना चाहे पॉलिटी पढ़ सकता है, ज्योग्राफी पढ़ सकता है, साइंस पढ़ सकता है, मैथ्स पढ़ सकता है, कुछ भी सब्जेक्ट बच्चा पढ़ सकता है। अब आपका सेकेंडरी स्टेज के अंदर जब बच्चा नाइन्थ क्लास के अंदर आपका एंट्री लेगा, अब यहां पर कोई भी स्ट्रीम आपको देखने को नहीं मिलेगी। जब मैं भी मतलब इलेवेंथ क्लास में गया था तो मेरी भी उम्मीद थी कि यार मतलब मुझे ये वाला भी सब्जेक्ट पढ़ना है, मुझे अकाउंट बढ़िया नहीं लगता था, तो मैं सोचता था यार चलो पॉलिटी पढ़ लूंगा या दूसरा पढ़ लूंगा। आप लोग भी ऐसा सोचते थे, लेकिन कर ही नहीं सकते थे। हमारी शिक्षा व्यवस्था ऐसे बनी हुई थी, हमारे पास चॉइस ही नहीं थी, भाई ये तीन चीजें और इन्हीं में से आपको लेना है, ये हमें बताई गई थी, ठीक है। तो मैंने कॉमर्स ले ली थी। तो अब इस स्ट्रीम को पूरा खत्म कर दिया गया है। अब आपको मल्टीपल सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे आपकी सेकेंडरी स्टेज के अंदर, जो आपकी नाइन्थ क्लास से ही आपके शुरू हो जाएंगे, ठीक है। ये बढ़िया स्टेप उठाया गवर्नमेंट ने। I hope आप लोग इनको समझ गए होंगे। ये तीन प्लस दो का आपका पांच हो गया, ये तीन का हो गया, ये तीन का हो गया और ये चार का हो गया। तो टोटल अब आपकी कितनी होगी, ये पंद्रह साल होगी, ठीक है। बारह की जगह क्या होगी, पंद्रह साल होगी। शुरू की तीन साल आपकी आंगनवाड़ी के लिए चली जाएगी। I hope आप लोग यहां तक समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण बात थी और यहां से question simple as it is उठकर आया है कि मिडिल स्टेज क्या है, फाउंडेशनल स्टेज क्या है, या फाउंडेशनल स्टेज के अंदर क्या क्या आता है, कितनी साल तक के बच्चे आते हैं, तो आप लोग देख सकते हो इसको ध्यान से, ठीक। आगे देखते हैं, इस नीति के कुछ आधारभूत सिद्धांत है। ये सिद्धांत आपके ctet के लिए बड़े महत्वपूर्ण है। जब आप लोग शुरुआत में इसको पीडीएफ को पढ़ोगे तो शुरुआत में I think आठवें नौवें पेज पे शायद होगा, एग्जैक्ट पेज ध्यान नहीं आ रहा, तो वहां पर कुछ सिद्धांत लिखे हुए हैं। इन सिद्धांत को देखिए एक एक करके ध्यान से, और एक एक सिद्धांत बड़ा इंपॉर्टेंट है, एक एक नंबर आपके एग्जाम में दिलाएगा। पहला लिखा है इसमें आपका संरचनात्मक समझ, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग। इसके आगे लिख लो very very important, very very important, इसके आगे लिख लो एक नंबर का। ये पता नहीं कितनी बार आपके ctet के एग्जाम में ऐसा पूछा गया है और सेम एज it is उठकर आया है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग। तो इसमें कहा गया कि कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर जोर देना है, ना कि रोट लर्निंग पर, यानी रटन प्रणाली पर, रटने पर जोर नहीं देना।
और ना ही केवल परीक्षा के लिए पढ़ाई पर बल देना है। जैसा आप लोगों का हाल हो गया है, जैसे मान लो आप लोग ctet के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो अब रटने रटन, रटाने वाली चीजें तो बहुत कम आएगी, अब आपकी अंडरस्टैंडिंग वाली चीजें ज्यादा आएगी। अगर आपने चीजों को समझा है तो पेपर बढ़िया दे पाओगे, अगर चीजों को रट कर गए हो तो एग्जाम में जाकर आपका दिमाग घूम जाएगा, ऐसी लैंग्वेज आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर ज्यादा बल दिया जा रहा है, ना कि रोट लर्निंग पर। जैसे बच्चा स्कूल के अंदर जब जाता है, ठीक है, आज भी हमें कुछ टेबल याद होंगे, दस के, बारह के, चौदह के, पंद्रह के टेबल याद है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि वो टेबल इस अरेंज में कैसे बनते हैं, इस क्रम में कैसे बनते हैं या इस सीक्वेंस में कैसे आते हैं। बस हमें रटे हुए हैं, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू टू जा आ, नहीं, टू टू जा फोर ही होता है, <laughs> ठीक है, टू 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 थ्री जा सिक्स, इस तरीके से रटे हुए हैं। तो इन्होंने कहा रोट लर्निंग को महत्व ना दिया जाए, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर सबसे ज्यादा आपको महत्व देना है। इस वर्ड को ध्यान रखना, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका ctet में कई बार पूछा गया है, कई शिफ्ट के अंदर ये वाला, ठीक है। उसी तरीके से अगला इसके आगे भी लगाओ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग वाला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। दूसरा है आपका बहुभाषिकता, जहां पर एक से ज्यादा भाषाएं आपको देखने को मिले, कंफर्म आएगा आपके ctet के एग्जाम में। अगर एनईपी से नहीं पूछा गया तो आपकी लैंग्वेज के अंदर आपको देखने को मिलेगा, चाहे आपकी हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, कुछ भी आपकी लैंग्वेज हो। बहुभाषिकता मतलब ऐसी क्लासरूम जहां पर एक से ज्यादा भाषाएं बोलने वाले बच्चे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई भाषा हिंदी बोलता है, कोई बच्चा हिंदी बोलता है, कोई बच्चा तमिल बोलता है, कोई बच्चा मराठी बोलता है। अब आपकी क्लासरूम में, या कोई भी बच्चा और भी लैंग्वेज बोलता है, एक्स वाई जेड कोई भी लैंग्वेज बोलता है, तो आपकी क्लासरूम में ऐसे बच्चे हैं। तो देखो, जब एक क्लासरूम में अलग-अलग भाषा वाले बच्चे होते हैं, बहुभाषिकता वाले बच्चे होते हैं, तो वो क्या होता है, हमेशा एक संसाधन का, एक रिसोर्स का काम करती है, एक संसाधन का, एक रिसोर्स का काम करती है और एक पूंजी के समान है। वो कैसे समान है, इसको मैं भी आपको क्लियरिफाई करता हूं। देखिए, मान लो हिंदी वाला बच्चा है, वो तमिल वाले से कुछ शब्द सीखेगा, तमिल वाला बच्चा मराठी वाले से कुछ सीखेगा, मराठी वाला हिंदी वाले से कुछ सीखेगा। मतलब एक दूसरे की भाषा का आदान प्रदान तो हो रहा है, यानी एक दूसरे की भाषा तो सीख रहे हैं, कल को किसी के दूसरे स्टेट में जाएंगे तो वहां पर मात तो नहीं खाएंगे, ठीक है। तो पहला चीज तो ये हो गया कि एक दूसरे की भाषाओं का आदान प्रदान यहां पर हो रहा है। दूसरा पॉइंट क्या है, भाषा के साथ साथ आपस का जो कल्चर होता है, जो इनकी संस्कृति होती है, वो भी एक दूसरे से सीखते हैं। भाई भाषा और संस्कृति का एक दूसरे में, एक, एक दूसरे में कह रहा हूं, आपस में घनिष्ठ संबंध देखने को मिलता है। तो जब भाषा सीखेंगे तो उनकी संस्कृति भी देखने को मिलेगी, भाई इनके कैसे त्योहार होते हैं, कैसे किस तरीके से रहन सहन होता है, किस तरीके की पूजा पद्धति होती है, ये चीज सीखने को मिलती है। तो बहुभाषिकता को आपको हमेशा ध्यान रखना है, इसको हमेशा एक संसाधन के रूप में मानना है, रिसोर्स के रूप में मानना है, पूंजी के रूप में मानना है। कभी भी इसको प्रॉब्लम मत मान लेना, कभी भी इसको प्रॉब्लम मत मान लेना, समस्या मत मान लेना कि यार ये बच्चा हिंदी बोलता है, तमिल बोलता है, अब मैं इनको कैसे समझाऊंगा, कैसे पढ़ाऊंगा, ऐसे मत करना, ठीक है। अच्छे टीचर की निशानी नहीं होती।
ये बड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट है आपका बहुभाषिकता। तो बहुभाषिकता और विविधता, मतलब जो जैसा हमारा देश है, अलग अलग धर्म के लोग, अलग अलग भाषाओं के लोग रहते हैं, तो विविधता में एकता देखने को मिलती है। तो विविधता को प्रोत्साहन देना, उसको अप्रिशिएट करना, क्योंकि बहुभाषी होने के उच्च संज्ञानात्मक लाभ होते हैं। ctet के एग्जाम में पूछा गया कि बहुभाषी होने के कैसे लाभ होते हैं, उच्च संज्ञानात्मक लाभ होते हैं। ये पॉइंट आपका ctet में पूछा गया। तो आप लोग समझे कितना महत्वपूर्ण होता है आपका बहुभाषिकता। अगला पॉइंट देखते हैं, ये एक एक पॉइंट बड़ा महत्वपूर्ण है, इनको किसी को भी मिस मत करना, ठीक। अगला पॉइंट आपको दिया हुआ है कि सीखने के लिए सतत मूल्यांकन, यानी जो कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन होता है उस पर जोर देना है, ना कि साल के अंत में होने वाली परीक्षाओं को केंद्र में रखकर उन पर बल देना है। देखिए जैसे हम बच्चों का असेसमेंट करते हैं, मान लो हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं, मान लो मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं और मुझे आपका टेस्ट लेना है, मैं कहूंगा भाई किसकी कमेटी में जो nep 2020 का गठन हुआ था, आप लोगों से मैंने क्वेश्चन पूछा। तो अभी जैसा आप लोग वीडियो देख रहे हैं, कुछ बच्चे भी बोल देंगे सर जी कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंजन रंग, रंगन की कमेटी में देखने को मिला, ठीक है। तो कुछ बच्चों ने बोल दिया, कुछ बच्चा आंसर नहीं दे पाएंगे, तो मुझे मैंने क्या करा, इमीडिएट आपका मूल्यांकन कर लिया कि यार इतने बच्चों ने आंसर दे दिया, इतने ने नहीं दिया। जितनों ने नहीं दिया फिर मैं अपना कुछ मेथड बदलूंगा, तरीका बदलूंगा, या कुछ नए और तरीका आपको यूज करूंगा। जो डॉक्टर के के है उनकी फोटो दिखा दूंगा और फिर बता दूंगा देखो जैसे पहले ही शुरू के ये चीफ थे, इन्होंने कैसे कैसे अचीवमेंट्स किए थे, तो फोटो के माध्यम से आपको याद हो जाएगा। तो ये मूल्यांकन सही रहेगा, या फिर मैं आपको कुछ एक महीने बाद या एक साल बाद आपसे पूछूं कि भाई डॉक्टर के के कौन थे या वो किसके चीफ थे, वो सही रहेगा? नहीं, जो मूल्यांकन कंटिन्यूअसली होता रहेगा, लगातार होता रहेगा, इसकी जगह आप लोग फॉर्मेटिव असेसमेंट भी लिख सकते हो। ये तो ध्यान आ गया मुझे, ये आपका ctet के एग्जाम में पूछा गया था कि फॉर्मेटिव असेसमेंट आपका समेटिव असेसमेंट से ज्यादा बढ़िया होता है। फॉर्मेटिव असेसमेंट में भी यही होता है, जब हम बच्चे का किसी छोटी टर्म में, छोटे टाइम में उसका असेसमेंट करें, जैसे मैंने अभी आपसे क्वेश्चन पूछा डॉक्टर के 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 बारे में, ठीक है, जिन्होंने कमेटी का गठन किया था। तो हमेशा बच्चे के सतत मूल्यांकन पर बल देना है हमको, ना कि साल में एंड में होने वाली परीक्षाओं पर। जो साल में एंड में मान लो बच्चे का पेपर हो गया, फर्स्ट सेकंड थर्ड वाले यस यस बोल के ट्रॉफी लेकर अपने घर चले जाएंगे, फोटो खिंचवा लेंगे, उनके पेरेंट्स खुश हो जाएंगे। और जो बाकी बच्चे नहीं ले पाए उनका क्या होगा, या जो बच्चे फेल हो जाएंगे फिर उनका फीडबैक क्या होगा, वो दोबारा से शुरुआत करेंगे। लेकिन अगर शुरुआत से कमजोरी का पता लग जाता तो वो बच्चे भी पास हो जाते, ठीक है, या अच्छे स्कूल लेकर आते। तो आपने देख लिया। अगला पॉइंट आपका, मूल्यांकन का उद्देश्य बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में मदद करना भी है। इसका उद्देश्य सीखने की प्रक्रिया में मदद करना भी है, ये तो अपने आप ही साबित हो गया और ये ctet में आपका पूछा गया था, ठीक। आगे देखते हैं अगला पॉइंट, छात्रों की प्रोग्रेस के मूल्यांकन के लिए परख। इसको ध्यान से देखना, जो छात्रों का जैसा हमें इनका इवैल्यूएशन करना है, मूल्यांकन करना है, तो उसके लिए एक सेंटर बनेगा, परख नामक एक नेशनल असेसमेंट सेंटर की स्थापना की जाएगी। इसका नाम रख लेना परख, नाम से पता चल रहा है, इसमें बच्चों को परखा जाएगा कि भाई देखो बच्चों को कितना आया कितना नहीं आया, ठीक। यहां तक समझे आप लोग। आगे बढ़ते हैं।
समझते जाना इसको, जितनी भी चीजें मैं आपको बता रहा हूं इसको करने में पढ़ने में बहुत टाइम लगा है, और अगर आप लोग खुद पढ़ने बैठोगे तो देखना कितना टाइम आपका चला जाएगा। इसलिए काम तो मैं आपका बहुत आसान कर देता हूं, आपका काम पढ़ने पढ़ने का रह जाता है और समझने का, ठीक है। और चीजें समझते जरूर जाना, रट्टा मत लगाना बिल्कुल भी। आगे देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर लगाओ। ये आपका ctet के एग्जाम में कम से कम नहीं तो मुझे चार पांच क्वेश्चन देखने को मिले, बल्कि ज्यादा ही देखने को मिलेंगे कि बच्चों की शिक्षा का माध्यम कैसा होना चाहिए। कम से कम क्लास फिफ्थ या क्लास एट, क्लास एट तक आप लोग लिखिए, कम से कम क्लास फिफ्थ या कम से कम क्लास एट तक बच्चों की शिक्षा का माध्यम होना चाहिए उनकी मदर टंग में, यानी उनकी मातृभाषा में होना चाहिए, या उनकी स्थानीय भाषा में होना चाहिए, या उनकी क्षेत्रीय भाषा में होना चाहिए, या उनकी प्रांतीय भाषा में होनी चाहिए। जो भी उनकी मदर टंग है या उनके घर में बोली जाती है, क्षेत्र में बोली जाती है, उसमें बच्चों की शिक्षा का माध्यम होना चाहिए एटलीस्ट एट क्लास तक। और इसमें तो ये भी सिफारिश कही गई है कि भाई एट क्लास से आगे भी घर की भाषा में ही होना चाहिए, ये सिफारिश भी कही गई है, ठीक है। लेकिन एटलीस्ट एट क्लास तक तो आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में भी आपका पूछा गया। तो मदर टंग को बड़ा महत्वपूर्ण बताया गया। क्यों बताया गया? अब देखो जो हमारी मदर टंग है, जैसे मेरी मदर टंग क्या है, हिंदी, मैं हिंदी बोल रहा हूं। तो अगर मैं जैसे छोटा था तो मैंने इस भाषा को अपने परिवार से सीखा, अपने परिवार से अनुकरण करके यानी कॉपी करके मैं इस भाषा को सीख गया बोलना। अब जब मैं स्कूल में जाकर इसी भाषा में तो सोचूंगा, इसी भाषा में आंसर दूंगा, तो मुझे चीजें भी इसी भाषा में समझाई जानी चाहिए ना। अगर मुझे किसी दूसरी भाषा में करेंगे तो मुझे डिफिकल्टी देखने को मिलेगी। तो इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण बता, बताया गया है बच्चे की जो मदर टंग होती है, मातृभाषा होती है, सबसे महत्वपूर्ण बताया गया है बच्चे की मातृभाषा को। और यही वाली बात nep 2020 में कही गई है कि जो शिक्षा का माध्यम होना चाहिए वो एटलीस्ट एट क्लास तक तो आपका मदर टंग यानी मातृभाषा में होना चाहिए। ये कम से कम चार पांच नंबर के क्वेश्चन आपके ctet में पूछे गए थे अलग अलग शिफ्ट में, ठीक। यहां तक आप लोग समझे। अगला पॉइंट आपको दिया जाता है कि राज्य, विशेष रूप से भारत के अलग अलग राज्यों, उसमें थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला, त्रिभाषा सूत्र को अपनाए, लेकिन त्रिभाषा फॉर्मूले में लचीलापन भी रखा जाए। थ्री भाषा लैंग्वेज फॉर्मूला क्या होता है, इसमें स्कूल में बच्चों को एटलीस्ट तीन भाषा पढ़ाई जानी चाहिए, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला, ठीक है। पहली भाषा क्या होगी, जैसे मान लो हिंदी भाषी क्षेत्र वाला है तो पहली भाषा उसकी, या गैर हिंदी क्षेत्र भी है तो उसमें पहली भाषा उसकी मदर टंग होगी। जैसे हिंदी क्षेत्र हो गए, जैसे आपका यूपी हो गया, दिल्ली हो गया, हरियाणा हो गया, ठीक है, तो ये क्या है, हिंदी क्षेत्र हो गए, तो वहां पर उनकी मदर टंग क्या होगी, वहां पर उनकी मदर टंग हिंदी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, हिंदी हो जाएगी। और दूसरी क्या हो जाएगी, इंग्लिश हो जाएगी। और तीसरी क्या हो जाएगी, मॉडर्न लैंग्वेज हो जाएगी। तीसरी कौन सी हो जाएगी, मॉडर्न लैंग्वेज हो जाएगी। अगर गैर हिंदी क्षेत्र भी होगा जहां पर हिंदी उनकी मदर टंग नहीं होती है, तो भी पहली भाषा उनकी भी मदर टंग होगी। Three language, three language formula में सबसे पहली भाषा आपकी मदर टंग होती है, मातृभाषा होती है। और मातृभाषा हर किसी की अलग होती है। भाई मेरी हिंदी है, जरूरी थोड़ी सबकी हिंदी होगी, कोई तमिल बोलता होगा, कन्नड़ बोलता होगा, मराठी बोलता होगा, लेकिन रहेगी फर्स्ट भाषा आपकी कौन सी, मदर टंग रहेगी आपकी, ठीक।
उसके अलावा इस फॉर्मूले में लचीलापन भी रखना चाहिए। ये नहीं है कि भाई थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला है तो आपको ये तीनों ही चीजें पढ़नी है। लचीलापन मतलब फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, इसमें चेंज भी या उतार चढ़ाव हम लोगों को कर सकते हैं, ऐसी इसमें फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। त्रिभाषा सूत्र के अंतर्गत एक विकल्प के रूप में दूसरी भारतीय भाषा संस्कृत का भी अध्ययन करना चाहिए, लेकिन यह विकल्प के रूप में है, ध्यान से पढ़ना, इसको विकल्प के रूप में रखा गया है। देखो ctet के एग्जाम में एक क्वेश्चन इतनी बार रिपीट हुआ, जब मैं भी पेपर को एनालिस करा रहा था तो मैं भी उसे बताते बताते थक गया। उसमें था कि जो हिंदी भाषा होती है, मैं इसको लिख देता हूं, उसमें था जो हिंदी होती है, हिंदी हमारी राष्ट्रीय भाषा होती है, रा, राज्य भाषा होती है। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा होती है या राज्य भाषा होती है, इससे संबंधित क्वेश्चन मतलब बहुत पूछे गए आपके ctet के एग्जाम में। अब देखिए क्या होता है, इस पर विवाद भी हुआ भी, अजय देवगन और जो चाहे किच्चा नाम है ना शायद उनका, साउथ के जो एक्टर है, उनमें आपस में विवाद हो गया। तो अजय देवगन भाई साहब ने क्या कही कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है। तो अजय देवगन भाई साहब को शायद जानकारी नहीं है, हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है कोई भी, हिंदी क्या हमारी कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है, हिंदी हमारी राज्य भाषा है ना कि राष्ट्रभाषा है। हालांकि इसके ऊपर कमेटी के अंदर इस, कई कमेटी का भी गठन हुआ इसके ऊपर, ठीक है, कई रिपोर्ट्स भी इसके ऊपर आई और कभी तो एक बार बनते बनते भी रह गई, लेकिन इसके ऊपर इतना विवाद हुआ, खासकर जो साउथ के स्टेट है वहां पर इतना विवाद हुआ और I think अड़तालीस या पचास लोग इसके अंदर मर गए थे कि भाई हम हिंदी को अपनी राष्ट्रभाषा नहीं मानेंगे, इतना विवाद इसके ऊपर हो गया था। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है, हिंदी हमारी राज्य भाषा है। इसलिए यहां पर कहा है कि संस्कृत को भी ऑप्शन, विकल्प के रूप में, ऑप्शन के रूप में रखा जाएगा, कोई भी भाषा थोपी नहीं जाएगी किसी के ऊपर, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और ये क्वेश्चन बहुत पूछा गया आपके ctet के एग्जाम में, जब आप सोल्व करोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे आपका new education policy 2020 के अनुसार भारत सरकार की एक भारत श्रेष्ठ भारत, और जहां तक मैं सही हूं ये हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिया गया स्टेटमेंट है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताना उन्हीं ने दिया है किसी और ने, मेरी जानकारी में तो वही है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत पहल इस बात पर बल देते कि विद्यार्थी अधिकांश रूप से प्रमुख भारतीय भाषाओं की उल्लेखनीय एकताओं के बारे में जानेंगे। ये पॉइंट इसलिए है क्योंकि ctet में एक नंबर का ये भी पूछा गया था, ठीक। आगे देखते हैं, क्लास छह के लिए एक अतिरिक्त भाषा के रूप में शास्त्रीय भाषा, यानी कि जो आपकी क्लासिकल लैंग्वेज होती है, क्लास सिक्स में क्या होता है, आपको एक क्लासिकल लैंग्वेज भी देखने को मिलेगी, शास्त्रीय भाषा। वो शास्त्रीय भाषा कोई भी आपकी हो सकती है, तमिल हो सकती है, तेलुगु हो सकती है, कन्नड़ हो सकती है, मलयालम हो सकती है, उड़ीसा हो सकती है, पाली हो सकती है, फारसी या फिर प्राकृत, कुछ भी आपकी हो सकती है। एक शास्त्रीय भाषा क्लासिकल लैंग्वेज होनी चाहिए। और ये क्वेश्चन आपका बहुत पूछा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लगाओ इसके सामने, ctet में बहुत रिपीट हुआ है शास्त्रीय भाषा से संबंधित क्लास सिक्स में, ठीक। यहां तक समझे, आगे देखते हैं। इसलिए मैंने कहा कोई भी पॉइंट मत छोड़ना, नुकसान आपका ही है। मैंने तो बड़ी मेहनत से तैयार करा है, इतने घंटों की मेहनत के बाद ये तैयार हुआ है, फिर भी आप लोग इसको छोड़ोगे तो लॉस आपका ये, मेरा लॉस नहीं होगा कुछ भी। जितनी भी मैं चीजें बताता हूँ आप सभी को पता है, मैं सिर्फ वही बनाता हूँ जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण होती है। दुनिया भर की चीजें मैं डालता भी नहीं, ठीक है। अगर इनको भी आप लोग करके जाते हो, जो जो चीजें बताता हूँ, एग्जाम आपका इजीली पास हो जाएगा ctet का, ठीक है। तो टेंशन नोट ctet के लिए। तो अगला है आपका कि माध्यमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर एक अतिरिक्त विकल्प के रूप में एक विदेशी भाषा भी होनी चाहिए। यह क्वेश्चन भी पूछा गया था ctet में, और विदेशी भाषा में उसने सारी दे दी, कोरियन, जापानी, थाई, फ्रेंच, जर्मन, स्पेनिश, पुर्तगाली और रूस। जैसा आप लोग nep 2020 पढ़ोगे, आप कहोगे सर अब क्या पढ़ने की जरूरत है, आपने तो सारा कराई दिया। <laughs> nep 2020 पढ़ोगे तो उसमें सेम एज it is ये लैंग्वेज लिखी हुई है और इसी क्रम में लिखी हुई है, और एग्जामिनर ने सेम उठा लिया आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो लेकिन इनको अलग अलग भी याद कर लेना, क्योंकि एग्जामिनर एक एक के करके भी पूछ सकता है। तो माध्यमिक स्तर पर एक अतिरिक्त विकल्प के रूप में आपको विदेशी भाषा भी देखने को मिलेगी, जिन सभी के ये नाम है, इन सभी को याद कर लेना। आगे देखते हैं, हर बच्चे की विशिष्ट क्षमताओं, रचनात्मकता, क्रिएटिविटी, तार्किक सोच, नवाचार और समालोचनात्मक चिंतन, क्रिटिकल थिंकिंग, लगाओ इसका आगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आलोचनात्मक चिंतन या समालोचनात्मक चिंतन या फिर क्रिटिकल थिंकिंग, इसकी पहचान करना और उनके समग्र विकास के लिए प्रयत्न करना है, ऑल राउंड डेवलपमेंट के लिए प्रयत्न करना है। देखो critical thinking very very important है, ctet के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्रिटिकल थिंकिंग कैसे, जैसे हम कोई भी चीज होती है, हमारे सामने कोई कोई, कोई चीज नहीं आई तो हम क्वेश्चन पूछते हैं क्या सही है क्या गलत है, और फिर डिसीजन लेते हैं। लेकिन जैसा बच्चा होता है, बच्चे से, बच्चों को आपने कहा कि बेटा जाके हैंड वॉश करके आओ, वो कहेगा मैं नहीं करूंगा, वो कहेगा मैं क्यों करूंगा, हैंड वॉश से क्या हो जाएगा। तो कुछ पेरेंट्स तो ऐसे होंगे उसको धमकाएंगे, डांटेंगे, मारेंगे, कुछ ऐसे होंगे जो उसको समझाएंगे, और समझाने के बाद फिर बच्चा क्या काम करेगा, अपनी क्रिटिकल थिंकिंग का यूज करेगा कि ये पॉइंट बताए गए, अगर हैंड वॉश नहीं करूंगा तो कोरोना हो जाएगा, बीमारी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चा क्या काम करेगा, सही और गलत में फिर डिसीजन लेगा, अपनी क्रिटिकल थिंकिंग का यूज करेगा, चिंतन करेगा अपने माइंड के अंदर, ठीक है। तो ये होती है आपकी क्रिटिकल थिंकिंग। तो बच्चे की जितनी भी क्षमताएं है, और चाहे क्रिटिकल थिंकिंग हो, चाहे उसकी क्रिएटिविटी हो, तार्किक सोच हो, नवाचार हो, कुछ भी हो, उनकी पहचान करनी चाहिए और उसके ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए प्रयत्न करना चाहिए। बड़ा महत्वपूर्ण है, उसको ध्यान रखना है इस वाले टॉपिक को, ठीक है, क्रिटिकल थिंकिंग को। आगे देखते हैं, समावेशी शिक्षा यानी कि इंक्लूसिव एजुकेशन, सभी के लिए अधिगम। बेसिकली क्या होता है समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन क्या होती है, जहां पर सभी बच्चों को समान रूप से समान शिक्षा दी जाती है बिना किसी भेदभाव के, चाहे बच्चे की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। जैसे यहाँ पर क्या है ये मैडम सभी को शिक्षा दे रही है, इसमें दिव्यांग बच्चा भी है, बाकी बच्चे भी है, अलग अलग पृष्ठभूमि के है। जैसे आप लोग जितने वीडियो देख रहे हो आप लोग भी सब अलग अलग हो, अलग अलग धर्म के हो, अलग अलग जाति के हो, अलग अलग भाषाओं के हो, अलग अलग स्टेट से हो, सब अलग अलग हो, लेकिन मैं सभी को क्या दे रहा हूँ, इंक्लूसिव एजुकेशन दे रहा हूँ। मैं ये तो नहीं कह रहा कि भाई जो चौधरी है खाली वही आएगा उसी को मैं पढ़ाऊंगा, ऐसा तो नहीं कर रहा ना, और नहीं ऐसे टीचर को करना चाहिए। तो यही होती है इंक्लूसिव एजुकेशन, और यही चीज आपको आगे जाके इंप्लीमेंट करनी है। आपको आगे जाके स्कूल में भी बच्चों को समान शिक्षा देनी है, उनमें कभी भेदभाव नहीं करना किसी भी चीज के ऊपर, जो मैंने आपको बताया, ना ही सामाजिक आर्थिक, चाहे बच्चे की कैसी भी पृष्ठभूमि रही, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये वाली बात इसमें कही गई है। आगे देखते हैं, अगला है दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016, right of person with disability act, ये आपका आया था 2016 में, right of person with disability act. Basically question बस ये बनता है कि ये एक्ट कब आया था, तो ये आया था 2016 में आया था। यह समावेशी शिक्षा को ऐसी व्यवस्था के रूप में डिफाइन करता है जहां सामान्य और दिव्यांग सभी बच्चे एक साथ सीखते हैं। ये एक्ट आया था, ठीक है, 2016 में। बस इतना ही आपको ध्यान रखना जरूरी है। आगे है क्लास सिक्स से ही शैक्षिक पाठ्यक्रम में व्यावसायिक शिक्षा को शामिल कर लिया जाएगा और इसमें इंटर्नशिप की व्यवस्था भी की जाएगी। देखो क्लास सिक्स से ही, तो क्लास सिक्स में क्या हो गया था, क्लास सिक्स में वोकेशनल शुरू हो गई थी, कंप्यूटर बच्चों को कराना सिखाया जाएगा। ये मैंने आपको शुरुआत में बताया था। जब बच्चों को वोकेशनल सब्जेक्ट दिया जाएगा तो उसमें व्यावसायिक शिक्षा में भी बच्चा इंटरेस्ट ले सकता है। अब बच्चे के ऊपर प्रेशर थोड़ी है कि जो जैसे घर वाले कह रहे हैं वही वाला काम करेगा। सिक्स क्लास से बच्चा स्टार्ट कर देगा कि भाई किसी चीज में इंटरेस्ट है तो करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। आगे देखते हैं, अगले पॉइंट के ऊपर नजर डालते हो। अगला पॉइंट आपका कि पाठ्यक्रम की विषय वस्तु को प्रत्येक सब्जेक्ट में कम करके इसे बेहद बुनियादी चीजों पर केंद्रित करना है। दुनिया भर की चीजें नहीं, बुनियादी चीजों पर इसको केंद्रित करना है ताकि आलोचनात्मक चिंतन, अभी जो आया क्रिटिकल थिंकिंग, आलोचनात्मक चिंतन खोज आधारित, चर्चा आधारित और विश्लेषण आधारित अधिगम पर जरूरी ध्यान दिया जा सके। मतलब जो हम बच्चों को अधिगम करा रहे हैं, लर्निंग करा रहे हैं, वो खाली ऐसा नहीं कि बच्चों को उसको पढ़ा दिया काम खत्म, नहीं, उसमें बच्चे की क्रिटिकल थिंकिंग होनी चाहिए, बच्चा खोज आधारित चीजें करना चाहिए, बच्चा डिस्कशन चर्चा करे, विश्लेषण करे, ऐसा अधिगम, ऐसी लर्निंग हमें बच्चों को देनी चाहिए, ठीक। यहां तक समझ गए, आगे देखते हैं। बस अभी जल्दी खत्म होने वाली है और मैंने तो शॉर्ट में आप लोगों के लिए बना दी, वरना आप लोग चाहे तो पूरा पढ़ सकते हो और ज्यादातर मैक्सिमम आपको यही पॉइंट देखने को मिलेंगे जो जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बस आपके कुछ दिन चले जाएंगे पढ़ने में इसको। अगला पॉइंट आपका राष्ट्रीय पाठ्य पुस्तकें, नेशनल जो आपकी टेक्स्ट बुक होती है।
स्कूल के करिकुलम में कमी, लचीलापन और रटकर सीखने के बजाय रचनावादी सीखने के तरीके पर जोर देने के साथ साथ स्कूल की नेशनल टेक्स्ट बुक में भी बदलाव होनी चाहिए। जैसे जो पाठ्य पुस्तकें होती है, स्कूल की टेक्स्ट बुक होती है, उसमें भी बदलाव होते रहने चाहिए, ये फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। ये नहीं है कि भाई एक चीज जो रहेगी वो हमेशा वही चीज पढ़ाई जाएगी, ऐसा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, आजकल टेक्स्ट बुक में तो क्या हो रहा है, इमेज का बड़ा यूज होता है और ऐसी चीजों का यूज होता है जो बच्चे के वास्तविक जीवन से जुड़ी हुई होती हो, जो बच्चों के वास्तविक या डेली जीवन से जुड़ी हुई रहती है। ऐसी चीजों का यूज आजकल ज्यादातर पाठ्य पुस्तकों में हो रहा है, क्योंकि बच्चा जल्दी सीखता है। जब वो अपने वास्तविक जीवन से चीजों को रिलेट करके सीखता है ना, तो बच्चा जल्दी सीखता है, ठीक। आगे देखते हैं, अगला आपका ईसीसी। अच्छा ये पॉइंट यहां पर डाल दिया, इसको शुरू में डालना चाहिए था, ये ये मतलब लास्ट में डल गया। देखो इसमें आपको क्या ध्यान रखनी है, इसकी डेफिनेशन याद करनी है ईसीसी की, early childhood care and education, ये आपकी शुरुआत वाली जो आपकी फंडामेंटल के अंदर बताई हुई है। उसमें मुख्य रूप से लचीली, बहुआयामी, खेल आधारित, गतिविधि आधारित, खोज आधारित, बहुआयामी और बहुस्तरीय शिक्षा को शामिल किया गया। मतलब जो बच्चे का जो शुरुआत के जो तीन साल मैंने बताए, उसमें क्या है, बच्चों को गतिविधि आधारित, खोज आधारित, बच्चा खोज करे, खेल करे, ये सब चीजें बच्चा करे, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म याद कर लेना, महत्वपूर्ण हो सकती है, आपकी nep में कई बार इसका जिक्र दिया हुआ था। अगला पॉइंट आपका स्कूल तैयारी मॉड्यूल। ये एक तरीके का मॉड्यूल है, ये एक तीन महीने का प्ले आधारित मॉड्यूल है जो एनसीईआरटी और एससीईआरटी द्वारा उन बच्चों के लिए बनाया जाएगा जो क्लास फर्स्ट में एडमिशन के कुछ हफ्ते बाद ही अपने सहपाठियों से पिछड़ जाते हैं। स्कूल आधारित मॉड्यूल, इसके बारे में मैं इतना डिटेल में नहीं दिया गया था जब मैंने इसके बारे में पढ़ा था, तो I think इतना जानना आप लोगों के लिए जरूरी होगा। इससे बाहर आपका क्वेश्चन आएगा भी नहीं इससे बाहर, क्योंकि उसमें ज्यादा डिटेल में दिया ही नहीं गया, तो मैं जो आपको बताऊं, ठीक। आगे देखते हैं अगला पॉइंट के ऊपर, nep 2020 के अनुसार जो अधिगम होता है, लर्निंग होती है, वो कैसी होनी चाहिए, प्रयोगात्मक यानी कि प्रैक्टिकल होनी चाहिए। और ctet के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया आपका, ठीक है। कैसी होनी चाहिए अधिगम, प्रैक्टिकल होनी चाहिए, जिसमें बच्चा खुद करके सीखे, लर्निंग बाय डूइंग, जिसमें बच्चा खुद करके सीखता है, और प्रत्येक सब्जेक्ट को कला और खेल को एकीकृत किया जाना चाहिए। देखिए मैं इतना बड़ा हो गया आज की डेट के अंदर, आप लोग भी ऐसे होंगे, जब तक मैं किसी चीज को खुद नहीं करता मैं उसको इतनी जल्दी नहीं सीखता। हालांकि कोई मुझे चीज समझाता है मैं समझ लेता हूं, दिमाग में भी आ जाती है, लेकिन जब तक मैं उसे खुद नहीं करता चीजें नहीं सीखता। उसी तरीके से जो छोटा बच्चा भी होता है ना, जब वो खुद अपने हाथों से चीजें करके करेगा तो जल्दी सीख जाएगा। जैसे मान लो आपको गाड़ी चलानी है, तो गाड़ी आप लोग किसी भी ट्रेनर आपको बता देगा ये गियर है, ये इसको ऐसे चलाना है, क्लच ऐसे दबाना है, सब चीज बता देगा, नहीं सीखोगे। लेकिन जब आप लोग चलाओगे, खुद करके सीखोगे तो जल्दी सीख जाओगे, हफ्ते दस दिन में गाड़ी सीख जाओगे आप लोग चलाना। तो खुद करके सीखने पर, लर्निंग बाय डूइंग पर ज्यादा बल देना चाहिए। जो आपका लर्निंग है वो प्रैक्टिकल होना चाहिए, प्रयोगात्मक आपका होना चाहिए, बड़ा महत्वपूर्ण आपका। ये नहीं बस टीचर पढ़ा रहा है, बच्चे सुन रहे हैं, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, उससे कोई मैटर नहीं करता, ऐसा नहीं होना चाहिए आपका, ठीक है। और उसमें कला और खेल को भी एकीकृत, इंटीग्रेट करना चाहिए।
देखो खेलों के माध्यम से क्या होता है, जब बच्चे आपस में खेलते हैं तो एक दूसरे में क्या होता है, एक टीम की भावना होती है, ज़िम्मेदारी होती है, नैतिकता देखने को मिलती है कि यार मुझे अपने पार्टनर को भी जिताना है, तो खेल के माध्यम से देखने को मिलता है, ठीक है। और कला को भी एकीकृत करना चाहिए, ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया। अगला पॉइंट है आपका एनसीईआरटी और एससीईआरटी के मार्गदर्शन में, इसको देखना ध्यान से। ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से दो बार तो एज it is question की फॉर्म में आया, और उसके अलावा तीन चार इसके बारे में जो पॉइंट थे वो ऑप्शन में दिए गए थे और ऑप्शन में गलत दिए गए थे। तो अगर इसके बारे में आपको पक्की जानकारी थी तो आप सही आंसर लगा दोगे, वरना तो आप नहीं लगा पाते। ctet में खासकर पेपर सेकंड के अंदर बहुत बार पूछा गया ये वाला क्वेश्चन अलग अलग शिफ्ट में। क्वेश्चन है आपका, एक सेकंड, ये क्या गया, क्वेश्चन है आपका प्रोग्रेस कार्ड के बारे में कि एनसीईआरटी और एससीईआरटी के मार्गदर्शन में, एनसीईआरटी और एससीईआरटी के मार्गदर्शन में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा सभी स्टूडेंट्स के स्कूल बेस्ड असेसमेंट के आधार पर तैयार होने वाला और पेरेंट्स को दिए जाने वाला जो प्रोग्रेस कार्ड होता है, ठीक है, ध्यान से देखना, progress card very very important, लगा लो इसके ऊपर। पेपर सेकंड वाले तो खासकर कम से कम चार पांच नंबर का पूछा गया था। प्रोग्रेस कार्ड को पूरी तरीके से नया स्वरूप दिया जाएगा। अब जो प्रोग्रेस कार्ड मिलता है अब ऐसा नहीं मिलेगा जैसा अब करंट में मिलता है, इसका नया स्वरूप दिया जाएगा। प्रोग्रेस कार्ड जिसको प्रगति पत्र भी बोलते हैं, ctet में पूछा गया उन्नति पत्र, ठीक है, उन्होंने उन्नति पत्र बोल दिया। तो आप लोग प्रोग्रेस कार्ड याद रखना, इंग्लिश में इजीली चीजें याद हो जाती है आसान से। तो जो आपका प्रोग्रेस कार्ड रहेगा वो समग्र 360 डिग्री मल्टी डायमेंशनल आपको देखने को मिलेगा। जो प्रोग्रेस कार्ड आप बच्चों को मिलेगा वो 360 डिग्री मल्टी डायमेंशनल जैसा कार्ड आपको देखने को मिलेगा, जिसमें स्टूडेंट्स के सभी, चाहे कॉग्निटिव हो, चाहे उसके अफेक्टिव हो, चाहे उसके साइकोमोटर डोमेन हो, ये क्वेश्चन आपका ये भी ctet में पूछा गया था, ठीक है। उसमें बच्चों का इन ए, ये तीनों विकास का बारीकी से किए गए विश्लेषण का उसमें विवरण होगा, स्टूडेंट्स की विशेषता समेत ये आपका दिया जाएगा जो आपका प्रोग्रेस कार्ड होगा। आप लोग समझे, इस प्रोग्रेस कार्ड में बच्चों के विकास के जितने भी आपके डोमेन थे, चाहे आपका कॉग्निटिव हो, अफेक्टिव हो, साइकोमोटर डोमेन हो, इन सभी का बारीकी से विश्लेषण करके उसकी विशेषताओं सहित ये प्रोग्रेस कार्ड अब दिया जाएगा बच्चों को 360 डिग्री मल्टी डायमेंशनल में जो देखने को मिलेगा। बड़ा महत्वपूर्ण है आपका, ठीक है, चार पांच बार पूछा गया, ज्यादा पूछा गया होगा आपकी। तो ये मैंने आपको बता दिया प्रोग्रेस कार्ड के बारे में। तो देखो फ्रेंड्स, जितनी भी nep 2020 से संबंधित चीजें थी वो मैंने आपको बता दी, और मैंने आपको बता दिया, चाहे तो पूरा पढ़ सकते हो, वरना इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख लेना तो nep आपकी लगभग क्लियर हो जाएगी। जो जो महत्वपूर्ण पॉइंट थे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जानना जरूरी थे वो सब ऑलमोस्ट मैंने आज की वीडियो के अंदर कवर कर दिए। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगी, जो पार्ट सेकंड आएगा, जितने भी क्वेश्चन आंसर रहेंगे।
चाहे वो ctet में पूछे गए हो, चाहे किसी और दूसरे एग्जाम में पूछे गए हो, मैं उनको इंक्लूड कर दूंगा एक वीडियो के अंदर। तो nep लगभग आपकी पूरी कवर हो जाएगी। nep से फिर शायद कोई भी क्वेश्चन पूछ ले एग्जामिनर, तो मुझे नहीं लगता कोई क्वेश्चन ऐसा बचेगा जिसका आंसर आप लोग नहीं दे पाओगे। तो nep को पूरा इस तरीके से खत्म कर देंगे। आज की वीडियो में मैंने आपको पूरी थ्योरी बताई, डिटेल में बताई, समझाकर बताई, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको क्वेश्चन आंसर कराऊंगा। लेकिन इस वीडियो को दोबारा देख लेना क्वेश्चन आंसर करने से पहले, तभी आपको चीजें समझ में आ जाएगी, ठीक है। और जो लोग नए आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि इसी तरीके से और इंपॉर्टेंट मटेरियल मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर देता रहूं और आपको मिलता रहे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने यार दोस्तों के पास। तो चलिए जल्दी मिलता हूँ पार्ट टू में। Thank you.